अगर आपकी गर्फरेंट का मूड खराब है तो आप उन्हें किस तरीके से वापस से सही कर सकते हैं चरिया आज जानते हैं मेरी इस वीडियो से दोस्तो अपनी गर्फरेंट के मूड को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको ये जानने की जरुत है कि उनका मूड किस चीज पर खराब है ताकि आप उस चीज को वापस से फिक्स कर सके क्योंकि लड़किया चोटी-चोटी सी सेंसिटिव मुद्दों पर काफी ज्यादा मूड खराब कर लेती है इसलिए आपको इन चीजों के वारे में पता होना चाहिए बार-बार एक ही चीज पर उने टोकना छोड़ दीजे क्योंकि अगर बार-बार आप एक ही चीज पर उने टोकते रहेंगे तो उसकी वज़े से उनका मूड और खराब हो जाएगा उन्हें खुश करने के लिए उनके साथ रहेजे मज़ाब करिए, गाने सुनाइए, उन्हें जोक सुनाइए आप चाहे तो उन्हें गिफ्स या फिर चॉकलिट्स भी दे सकते हैं ये सारी चीजे लड़कियों को अपलिफ्टेट करने के लिए काफी अच्छी होती है लेकिन अगर आपकी गर्फ्रेंड कुछ समय के लिए एक शांत वाता वरण चाहती है तो भी आप उन्हें अकेला भी छोड़ सकते हैं क्योंकि कई बार हमें अपने सवालों के जवाब भीड में कम और अकेले पन में ज्याला मिलते हैं इसलिए अगर आपकी गर्फ्रेंड आपसे ये कह रही है कि मुझे कुछ समय के लिए अकेला छोड़ दो तो उन्हें कुछ समय के लिए अकेला छोड़ दीजे और उसके बाद वापस से अपने काम पर लग जाए ऐसा करने से उनका मूर भी फ्रेश हो जाएगा और वो पहले की तरह खुश होकर आपके साथ बेहेव भी करने लगेंगी तो दोस्तों ये असान से तरीके जरूर अपनाईए मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजे